Welcome to my channel my life my way. आज मैं आपके लिए क्लास नाइन के Hindi के सेकेंड यूनिट के कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्नों को लेकर आई हूँ और कुछ एक प्रश्न है जो इम्पोर्टेंट है, तो आप इसे ध्यान से याद कर लें। इसका उत्तर में मैं आपको लिख कर भी बता रही हूँ और पढ़ भी दे रही हूँ, तो जो स्टूडेंट है ध्यानपूर्वक इन्हें सुने, उन्हें एक बार सुनने पर ही याद हो जाएंगे। तो मैं पढ़ती हूँ। पहला प्रश्न है, धामिन क्या है? तो इसका उत्तर है, यह एक सांप है। पेड़ का दर्द के रचयिता कौन है? उत्तर है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। भोलाराम की मृत्यु कैसे हुई थी? इसका उत्तर है गरीबी से। मेरी लड़की गाना बजाना सीखती है, इसका वक्ता यानी बोलने वाला और सुनने वाला श्रोता का नाम क्या है? तो इसका उत्तर होगा पेंशन दफ्तर का बड़ा साहब है वक्ता और श्रोता नारद जी हैं। अगला प्रश्न है, कौसानी में लेखक किसका इंतजार कर रहे थे? उत्तर है शुक्ला जी का। हिमालय के पास भारती जी ने क्या संदेश भेजा? उत्तर है, उन्होंने कहा कि नहीं बंधु, मैं फिर से लौट कर आऊँगा। अगला प्रश्न है, संस्कृति क्या है, इसका संबंध किससे है? तो इसका उत्तर है, यह एक भाव है, संस्कार है, जिसे देखा तो नहीं जा सकता, बोला भी नहीं जा सकता, पर सभी के अंदर यह रचा बसा होता है। संस्कृति का प्राण तत्व, संस्कृति का प्राण तत्व क्या है? तो उत्तर है, आदान प्रदान संस्कृति का प्राण तत्व है। जब तक एक संस्कृति दूसरी संस्कृति में घुल मिल नहीं जाती है या जिस संस्कृति में दूसरी संस्कृति से कुछ चीज़ें अपनाने की शक्ति नहीं होती है, वह संस्कृति ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाती है। इसलिए इसका प्राण तत्व यानी जो इसे जीवित रखता है वो है आदान प्रदान। अरुण कंवल कहाँ बार बार जाना चाहते थे? तो इसका उत्तर है, वो कोलकाता बार बार जाना चाहते थे। हाथ रिक्शा चलाना किस ओर से इंगित करता है, यानी किस बात की ओर इशारा करता है हाथ रिक्शा चलाना? तो इसका उत्तर है, हाथ रिक्शा चलाना ये अति पिछड़ेपन की ओर संकेत करता है कि आज भी स्थिति ऐसी है कि लोग शारीरिक श्रम ज़्यादा कर रहे हैं और मनुष्य का स्थान पशु से ज़्यादा नहीं है। यह सामाजिक पिछड़ेपन की ओर भी इशारा करता है। पाश की कौन सी रचना है? तो उत्तर है, उनकी रचना है सबसे खतरनाक। मेहनत की लूट से कवि का क्या तात्पर्य है? तो उत्तर है, मेहनत करने पर उसका उचित मूल्य न मिलने को ही कवि ने मेहनत की लूट और शोषण कहा है। जबलपुर में भोलाराम कहाँ रहता था? इसका उत्तर है धामापुर मोहल्ले में।
धर्मराज ने नारद मुनि को किस उलझन के बारे में बताया? तो भोला राम नाम के एक जीव की पाँच दिन पहले मृत्यु हो गई। उसके जीव को दूत यहाँ ला रहा था, वह रास्ते में चकमा देकर भाग गया। इसने सारा ब्रह्मांड छान मारा पर वह नहीं मिला। धर्मराज ने यही बात नारद मुनि को बताई और अपने उलझन का कारण बताया। चित्रगुप्त कौन है? उत्तर है, ये धर्मराज के प्रधान लिपिक हैं और मनुष्य के जन्म मृत्यु का लोक लेखा जोखा रखते हैं। छोटा नागपुर के आदिवासियों की क्या विशेषताएँ हैं? तो उत्तर है, वे सभ्य तो नहीं हैं, पर दया, माया, सच्चाई और सदाचार उनमें भरपूर है और वे सुसंस्कृत हैं। किसकी संस्कृति सबसे ऊँची समझी जाती है? तो उत्तर है, जो व्यक्ति अपने दुर्गुणों जैसे काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि पर विजय प्राप्त कर लेता है, उसकी संस्कृति ऊँची समझी जाती है। कौन से लोग सही बात का जीतना भी सहन नहीं कर पाते? तो इसका उत्तर है, गलत करने वाले लोग सही बात का जीतना भी सहन नहीं कर पाते हैं। कवि के बहस की हत्या कौन करता है? इसका उत्तर है, समाज के वो लोग जो गलत को गलत नहीं कहते, कवि की सच्चाई की हत्या कर देते हैं, यानी वे सच को ही गलत साबित करने में लगे रहते हैं। पेड़ का दर्द में किसका दर्द चित्रित हुआ है? तो इसका उत्तर है, पेड़ का ही दर्द चित्रित हुआ है। पेड़ का दर्द पाठ का संदेश क्या है? उत्तर है, अपनी जड़ों से हमेशा जुड़े रहना चाहिए, वरना अस्तित्व आपका खत्म हो जाएगा। यह पेड़ का दर्द ऐसे पेड़ के बारे में है जो दूर रहता है, अकेला रहता है, तब उसे काट दिया जाता है, उसे जला दिया जाता है। उसी तरह जो व्यक्ति अपने लोगों को छोड़कर दूर चला जाता है, उसी तरह उसके साथ भी किया जाता है। जगदीश चंद्र बोस का योगदान किस क्षेत्र में था? इसे विस्तृत रूप में बताना है तो इसका उत्तर थोड़ा विस्तृत है, आप देख लें। उनका सबसे बड़ा योगदान यह था कि उन्होंने दिखाया है कि पौधों में उत्तेजना का संचार इलेक्ट्रिकल माध्यम से होता है, ना कि केमिकल माध्यम से। बाद में इन दावों को वैज्ञानिक प्रयोगों के माध्यम से सच साबित उन्होंने किया था। आचार्य बोस ने सबसे पहले माइक्रोवेव के वनस्पति के टिश्यू पर होने वाले असर का अध्ययन किया था। उन्होंने पौधों पर बदलते हुए मौसम से होने वाले असर का भी अध्ययन किया था। इसके साथ साथ उन्होंने रासायनिक इनहिबिटर्स का पौधों पर असर और बदलते हुए तापमान से होने वाले पौधों पर असर का भी अध्ययन किया था।
गुरु नानक जी के अनुसार सच्चा धार्मिक कौन है? तो इसका उत्तर है कि जिस व्यक्ति के मन में प्रकाश, आनंद और संपूर्ण मानवता के लिए दया भरा हो, वही सच्चा धार्मिक होता है। ईश्वर सत्य है, सत्य के सिवा कुछ नहीं। गुरु नानक के इन विचार को बताओ। तो उत्तर है एक ओंकार, सतनाम, कर्ता पूरक, अकाल मूरत, निर्भव, निर्भय, अजूनी से और अपनी सत्ता कायम रखने वाली। यानी ये सारी बातें जो है ये बताती है कि ईश्वर एक है, उसका नाम ही सच है, वही सबको बनाने वाला है, वो निराकार है, निर्भय है, किसी का दुश्मन नहीं है, जन्म मरण से दूर है और अपनी सत्ता कायम रखने वाला है। इसमें एक प्रश्न और है कि सिख का क्या अर्थ होता है? तो सिख का अर्थ होता है शिष्य। इतने ही प्रश्न आपके लिए अभी मैं लेकर आई हूँ, आप इतने की तैयारी कर लें, फिर आगे मैं आपको और विषयों के वीडियो लेकर आऊँगी तो आपको मैं और भी इम्पोर्टेंट प्रश्न उत्तर बताती हूँ। और इन वीडियो को आप अपने मित्रों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर जिसने, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।